हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी मेरी तरह इडली लवर हैं तो आज की recipe आप ही के लिए है। कभी-कभी हमें इडली खाने का मन तो करता है, लेकिन हमारे पास सांभर या चटनी बनाने का टाइम नहीं होता है, तो आप इस तरह से इडली बना सकते हैं। ये बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए ये कितने नरम और मुलायम है, आप भी बिल्कुल ऐसे ही बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक कप बारीक सूजी। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसे ग्राइंड कर लें। और जितनी मैंने सूजी ली है उतनी ही मैंने दही ली है। अगर आपने खट्टी दही ली है तो फिर थोड़ा कम डालें। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। अब इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। और पानी आप धीरे-धीरे डालिए ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े और हमारा बैटर ज़्यादा पतला ना हो। बैटर बनाने टाइम आप बैटर की कंसिस्टेंसी को ध्यान से देखा करिए, वही इम्पोर्टेंट होता है। बाकी इंग्रेडिएंट्स तो ऊपर नीचे होते रहते हैं। अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम लेते हैं 5 आलू। इसे मैंने, ये थोड़े ठंडे हो गए हैं इसलिए मैं इसे काट रही हूँ। ऐसे आप भी काट लें। अब एक पैन गरम करेंगे, इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से गरम करेंगे। जब गरम हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें डालूँगी खड़ा धनिया, लगभग आधे चम्मच के करीब मैंने डाला है। और उड़द की दाल, उड़द की दाल से बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है, आप इसे ज़रूर डालें। और दो मैंने डाला है कड़ी पत्ती और आधा चम्मच के करीब सौंफ। अब हम इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज। प्याज गोल्डन होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और फिर इसे अच्छे से चलाएंगे। चलाने के बाद इसमें डालेंगे शिमला मिर्च। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, जैसे गाजर, मटर। अब नमक डाल के सब्जी को अच्छे से पका लेंगे ताकि वो कच्चे ना रहें। ये देखिए मैंने पका लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। आप सोच रहे होंगे मैंने इसे काटा था और ये कैसे मैश हो चुके हैं। एक्चुअली आलू ठंडा हो गया था तो मैंने इसे मैश कर दिया, क्योंकि इसमें आलू बिल्कुल गले हुए चाहिए। मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच सांभर मसाला। आप इसके जगह पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हैं। और आधी चम्मच लाल मिर्च और भुना हुआ जीरा धनिया का पाउडर जो हम समोसा में डालते हैं ना, सेम वही। अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल आलू खड़े ना रहें। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी मूंगफली, ये ऑप्शनल है, आप आप डालना चाहें तो डालें या ना डालें। बिल्कुल हम लोग हम लोगों ने समोसे वाला आलू तैयार कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच चाट मसाला, जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। और हम इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। अब इडली मेकर में थोड़ा सा ऑयल लगा दें ताकि उसमें इडली हमारी चिपके नहीं। और हमने जो अब आलू तैयार किया है उसकी छोटी-छोटी लोई बना लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी बड़ी बनानी है। बिल्कुल जो हमारा इडली मेकर है उसकी एकदम आधी। अब आप इडली मेकर में पानी डाल के उसे प्री हीट होने के लिए रख दें। जितनी देर में पानी बॉयल होगा उतनी देर में हम इडली की स्टफिंग कर लेंगे। पानी को देखिए मैं अच्छे से देख रही हूँ कि हमें कितना पानी डालना है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसे ढक देते हैं और गैस ऑन कर देते हैं। हमने जो बैटर रखा था देखिए वो बिल्कुल रेडी है। हम इसे चला के देख लेंगे। अगर आपको बैटर गाढ़ा लगे तो आप उसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल के और उसे अच्छे से मिलाएं। याद रखिए फ्रेंड्स, हमें बैटर को बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और हमें ऐसे मिलाना है ताकि उसमें कोई लम्स ना रहे। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच इनो। आप चाहें तो मीठा सोडा भी डाल सकते हैं या बेकिंग पाउडर, दोनों। मैं इनो डाल रही हूँ। देखिए ये कितने अच्छे से तैयार हो चुके हैं। अब हम डालेंगे इडली मेकर में थोड़ा सा बैटर, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। और उसके बाद स्टफिंग के लिए जो हमने आलू की छोटी टिकिया बनाई थी उसे रख देंगे बीच में और फिर ऊपर से हम जो हमने बैटर तैयार किया है उसे डाल देंगे। देखिए मैंने लग रहा है इसमें कुछ ज़्यादा ही डाल दिया है, आप ऐसा ना करें। देखिए मैं सेकंड वाला दिखाती हूँ, मैंने थोड़ा डाला है और उसके बाद फिर आलू की टिकिया रख के ऊपर से बैटर डाला है। देखिए मैं सब मैं चारों दिखा रही हूँ, आप अच्छे से समझ पाएंगे कि कैसे डालना है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें। अब हम इसे डाल देंगे इडली मेकर में। देखिए ये अच्छे से तैयार हो चुके हैं। इडली को कभी भी गर्म ना निकालें, इससे वो टूट जाते हैं। तो मैंने इसे ठंडा कर लिया है और उसके बाद मैं इसे चाकू या स्पून, आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उसकी हेल्प से आप ये सारे इडली निकाल लें। निकालने के बाद आप किसी प्लेट में इसे सर्व करें। मैंने इसे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। ये मूंगफली की चटनी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं।
देखिए ये कितने अच्छे, ये बहुत ही नरम और मुलायम बनते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। देखिए मैं इसे काट के दिखाती हूँ कि ये कितने नरम और कितने सॉफ्ट हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। आप भी इसे ज़रूर बनाएं और घर पे ही ट्राई करें। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, ये वैसे ही बहुत टेस्टी होते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या आप चाहें तो इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं। मैं अभी आपको बताती हूँ कि इसे कैसे फ्राई करते हैं। अगर जैसे मैं बता रही हूँ कि इसे कैसे फ्राई करते हैं, वैसे अगर रात की भी इडली बची हो या ठंडी हो गई हो तो आप इसे फ्राई कर सकते हैं। इसे पहले हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। देखिए मैंने सारे इडली कट कर लिए हैं। अब हम एक पैन गरम करेंगे, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, ज़्यादा नहीं डालना है। तेल गरम होने के बाद डालेंगे हम हींग, बिल्कुल थोड़ी सी। उसके बाद आधी चम्मच राई, आधी चम्मच ही उड़द की दाल या आप चने की भी दाल डाल सकते हैं, और चार पांच कड़ी पत्ती और थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। अब हम इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें जो हमने इडली काट के रखी थी वो, और इसे अच्छे से एक मिनट तक चलाएंगे। इसे हाई फ्लेम पे ही हम फ्राई करेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें पाव भाजी मसाला या सांभर मसाला। मैं सांभर मसाला डाल रही हूँ। याद रखिए इसमें नमक नहीं डालना है क्योंकि सांभर मसाला में ऑलरेडी नमक होता है। उसके बाद थोड़ी सी धनिया की पत्ती। अब हम इसे अच्छे से एक मिनट तक और फ्राई कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाए। देखिए हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। मैंने इसे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। अगर आपको मेरी मूंगफली की चटनी की recipe जाननी है तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये घर में रखे सामानों से ही आसानी से बन जाती है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में या कभी भी बना के खा सकते हैं। ये बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.